राजद के परिवार में खुशखबरी का माहौल, तेजस्वी यादव की हुई बेटी के साथ आज तेजस्वी यादव ने फोटो साझा की, जिसके बाद में राजद के समर्थकों ने जश्न का माहौल बना दिया। इसके साथ उपेंद्र कुशवाहा ने इस वक्त नीतीश कुमार के मुश्किलों को बढ़ाने का मानो जैसे बड़ा निर्णय ले लिया हो और एक के बाद एक तबातोड़ कई बड़े निर्णयों को लेते जा रहे हैं। इस दौरान राहुल गांधी के समर्थकों ने दिल्ली के अंदर एक बार फिर से सरकार का विरोध किया और माननीय प्रधानमंत्री का विरोध करते नजर आए। इसके साथ आज की बड़ी खबर में बातचीत होगी कि किस तरीके से देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 2024 के लड़ाई में घिरते चले जा रहे हैं और ऐसे में सुप्रीम कोर्ट में राहुल गांधी प्रधानमंत्री के चुनौतियों को स्वीकार करते आगे बढ़ने की तैयारी कर रहे हैं। नीतीश कुमार ने बताने का प्रयास किया कि देखिए कुछ भी होगा लेकिन मजबूत ताकत के साथ बोलना हमें पड़ेगा लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के लिए। सबसे पहले बड़ी खबर की शुरुआत करते हैं और बड़ी खबर की शुरुआत राहुल गांधी के समाचार से करते हैं। राहुल गांधी लोकसभा के सदस्य नहीं रहे और राहुल गांधी के लोकसभा के सदस्य ना रहने पर बिहार के उप मुख्यमंत्री श्री तेजस्वी यादव से लेकर के और इसके साथ साथ कई बड़े नेताओं ने नाराजगी जताई। यह बताने का प्रयास किया कि देखिए ये सारा चीज़ जो हो रहा है वह लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं का हनन है और इस तरीके से देश में जो माहौल बनाया जा रहा है इसे लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं को बहुत बड़ा खतरा पहुंचने का। ऐसे में कम से कम ये बातों का ध्यान रखते हुए राहुल गांधी आगे बढ़ते नजर आ सकते थे। राहुल गांधी पीएम की उम्मीदवारी को तय कर रहे थे। पीएम पद की उम्मीदवारी बड़े ही नज़दीकी से उन्होंने देखी थी और बहुत ही नज़दीकी के साथ वह मजबूत नेता के तौर पर सामने आ रहे थे। लेकिन अचानक से मिली एक छोटी सी अपडेट के बाद में, खबरों के बाद में उनको झटका लग गया और लगातार ये झटका मजबूत नजर होता दिखाई दे रहा है। आपका क्या कहना? बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर ये है कि एक बार फिर से पुनः लगातार तैयारियों के बाद में उपेंद्र कुशवाहा बीजेपी के बिना सपोर्ट और समर्थन के बिहार में अपने किलाबंदियों की तैयारी में लगे हैं। अपने समुदाय के अच्छे खासे वोट बैंक का दावा और इसके साथ साथ ये कहना कि देखिए साहब हम मजबूत हैं, हमें कभी भी, हमने कभी मुख्यमंत्री बनाया है देश बिहार के अंदर तो कभी बिहार के लोगों को विकास कार्यों के लिए जागरूक किया है। तो ऐसे में उपेंद्र कुशवाहा का ये मानना है कि अब उनकी पार्टी कुछ नए धरातल पर मजबूती को प्राप्त करेगी, जिससे आरजेडी और जेडीयू को डाइमेज करने में उसे सफलता मिल सकती है। वहीं कुछ लोगों का ये कहना है कि उपेंद्र कुशवाहा का यह फैसला बड़ा कहीं ना कहीं कठिन भरा हो सकता है और ऐसे में यह फैसला जो है नरेंद्र मोदी इस फैसले का अगर स्वागत नहीं करते हैं अपने अंदर तो इस फैसले का कोई बड़ा असर नहीं पड़ेगा। खैर अपनी राय हमें कमेंट में लिख करके ज़रूर दीजिएगा, आपका क्या कहना है।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त बिहार के सोशल मीडिया पर सिर्फ और सिर्फ इस वक्त जी हाँ यही छाया हुआ है कि मनीष कश्यप को इंसाफ मिले। बिहार के चर्चित पत्रकार एवं यूट्यूबर मनीष कश्यप फिलहाल कानूनी शिकंजों में फंस गए हैं। उन पर सोशल मीडिया पर अफवाहजनक बिना पुष्टि के खबरों को चलाने का आरोप लगा है और इस आरोप के लगे जाने के बाद में उन पर लगातार जो है कार्रवाई की जा रही है। एयू की टीम उनके तमाम जांच कर रही है और आर्थिक अपराध इकाई की टीम कई पहलुओं पर जांच कर रही है। मनीष कश्यप फिलहाल जेल से बाहर आ सकें ऐसा दिखाई नहीं देता, लेकिन कुछ लोगों का ये भी मानना है कि बिहार की पुलिस प्रशासन उनके साथ ठीक-ठाक सलूक नहीं कर रही है। हालांकि पुलिस के कस्टडी में वह फिलहाल हैं, उनसे पूछताछ किया जा रहा है। मामले पर कई बड़े अन्य चीज़ों की रिपोर्ट धीरे-धीरे सामने आ रही है और मामला धीरे-धीरे खुलासा होता नजर आ रहा है। लेकिन आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट में दिक्कत दीजिएगा। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि तेजस्वी यादव के चाहने वाले लोगों को आज बड़ी खुशखबरी मिली है। एक तरफ तेजस्वी यादव को हुई बेटी के साथ तेजस्वी यादव ने एक तस्वीर को साझा करते हुए कहा कि देखिए हमें बहुत खुशी है कि तेजस्वी यादव को जो बेटी हुई इस पर उन्होंने कहा कि देखिए हमें बहुत खुशी है कि हमें पुत्री की प्राप्ति हुई है, भगवान का स्वस्वरूप में पुत्री प्राप्त हुई है। ऐसे में छठ का पावन दिन और इसके साथ साथ नवरात्र का महीना अपने आप में काफ़ी अद्भुत होता है और ऐसे में आ, माता रानी की कृपा से हमारे घर में अगर दुर्गा आई हैं तो हम स्वागत करते हैं और काफ़ी नज़र आए तेजस्वी यादव, खुश नज़र आए। तेजस्वी यादव के साथ साथ उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के साथ साथ कई अन्य लोग भी खुशी से झूम उठे। चाचा बनने की खुशी में तेज प्रताप यादव ने मिठाइयाँ खाई और लोगों को खूब मिठाइयाँ बांट करके इस बारे में खुशी जाहिर की कि देखिए मुझे बहुत खुशी है। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है इस वक्त और बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से बात यही है कि प्रधानमंत्री 2024 के लिए क्या कर रहे हैं। देश में प्रधानमंत्री के नाम की चर्चा लगातार की जा रही है। 2024 की तैयारियों को कर प्रधानमंत्री कुछ बड़े उम्मीदवारियों को तय करना चाहते हैं और इसलिए उनके नाम की थोड़ा चर्चा इस वक्त ज़्यादा हो रही है। इसीलिए तेजस्वी यादव के चाहने वाले लोगों ने इस वक्त प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की चर्चा बिहार में करते देख परेशान हो रहे हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री जो है अगर 24 की लड़ाई में उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड अन्य राज्यों में अगर अपने एजेंडे को मजबूत कर रहे हैं तो यहाँ पर थोड़ी सी उन्हें परेशानियाँ देखने को मिल सकती है, क्योंकि क्षेत्रीय पार्टियां आमने सामने बीजेपी से लड़ाई लड़ने के मूड में हैं और क्षेत्रीय पार्टियों का लड़ाई लड़ने का मतलब कि खुद के अस्तित्व को मजबूत करना और खुद के ताकत को मजबूत कर आगे बढ़ना। अगर खुद के ताकत को मजबूत कर आगे बढ़ने का ये प्रयास किया जाता है तो देश में कुछ नया माहौल क्रिएट हो सकता है।
बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। बिहार के चर्चित पत्रकार एवं यूट्यूबर मनीष कश्यप ने अपने जान की, जी हाँ, आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि मेरे जान के कई लोग दुश्मन हैं और मेरे साथ जो है व्यवहार ठीक नहीं हो सकता है, इसलिए मुझे सुरक्षा दिया जाए। कोर्ट के अंदर वह बोले थे। हालांकि कोर्ट ने, न्यायालय ने इस मामले को संज्ञान में लेते हुए कई सुरक्षा दृष्टिकोण से मनीष कश्यप की मेडिकल, जी हाँ, पुलिस कस्टडी में जाते वक्त और फिर आते वक्त कराने की बात कही है। मनीष कश्यप पर किसी भी प्रकार से टॉर्चर ना करने की हिदायत दी गई है कि उन पर टॉर्चर ना किया जाए और शायद इसीलिए मनीष कश्यप अपने कानूनी शिकंजों में फंसने के बावजूद भी लगातार यह बातों को कर अपनी जान की सुरक्षा के दृष्टिकोण से मजबूत हैं, क्योंकि अगर मनीष कश्यप पर आंच आती है तो ये पूरे लोग बिहार के कहीं ना कहीं इस पर आग बबूला हो सकते हैं। इसलिए मनीष कश्यप को कोर्ट ने, न्यायालय ने इस पर तुरंत एक्शन लिया और मामले को लेकर के बात कही। बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है और बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर बिहार की शिक्षा व्यवस्था को देखा जा रहा है और बिहार की शिक्षा व्यवस्था को मजबूत बनाने के दृष्टिकोण से लड़ाई हो रही है। दरअसल दोस्तों, कई बार आपने देखा होगा कि बिहार की वही शिक्षा व्यवस्था है और हमारी एक सर्वे में, हमारी एक रिपोर्ट में यह बात सामने आया है कि अगर कक्षा आठवीं तक का कोई भी विद्यालय सरकारी विद्यालय है तो उसमें पाँच से चार शिक्षक ही मौजूद हैं। ऐसे में जो चार शिक्षकों की और भी कमी है, जिसके कारण पढ़ाई लिखाई में बच्चों को काफ़ी नुकसान होता है और बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ाई लिखाई को बेहतर तरीक़ों से नहीं कर पाते हैं। तो कम से कम बिहार के शिक्षा व्यवस्था को सुधारने का प्रयास करना चाहिए और शिक्षा व्यवस्था को अगर नहीं सुधारा जाएगा तब तक चीज़ें मजबूत नहीं होंगी, तब तक चीज़ें आसान नहीं होंगी और यह लड़ाई आसान नहीं होगा। ऐसे में हमें लगता है कि शिक्षा के दृष्टिकोण से लड़ाइयों को आसान करने की आवश्यकता बहुत ज़रूरी है। राहुल गांधी के नाम की चर्चा के साथ आज कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि देखिए, राहुल गांधी के आ, जो भवन आवंटित किया गया था, जो उन्हें मकान दिया गया था, उस मकान को आवंटित किए जाने के साथ अब उस मकान पर कानूनी तौर पर उन्हें खाली कराने की कोशिश की जा रही है। बीजेपी यह तमाम मामलों को लेकर के बहुत जल्दीबाजी कर रही है और बीजेपी का जल्दीबाजी करने का मतलब भी साफ है, यह बताना है कि देखिए हम रोड पर ला दिए हैं, हम लोगों को रोड पर ला रहे हैं, हम राहुल को रोड पर ला रहे हैं। लेकिन राहुल को रोड पर लाना, मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि वो रोड पर चलते हैं, रोड पर रहते हैं, रोड पर लोगों की आवाज़ों को सुनते हैं, बातों को सुनते हैं। नफरत की राजनीतिक में प्यार की दुकान जगह जगह पर उन्होंने खोल रखी है। ऐसे में अगर मजबूती से ये देखा जाए तो उन पर कोई ऐसा दाग नहीं है, लेकिन बीजेपी की सरकार बार बार टारगेट कर उन पर दाग लगा करके प्रयास कर रही है उन्हें भड़काने के और उन्हें खत्म करने के प्रयास की।
बड़ी खबर यह है कि आज एक बार फिर से लालू प्रसाद यादव जो है वो नजर आ रहे हैं मजबूती के साथ। दरअसल लालू प्रसाद यादव के घर में आज लक्ष्मी का जन्म हुआ है। राज्यश्री जो लालू प्रसाद यादव का ही नाम दिया हुआ था, राज्यश्री ने आज लालू प्रसाद यादव को जी हाँ, नाती दिया है और लालू प्रसाद यादव अब बाबा कहलाएंगे। और ये ये मोमेंट ये कहीं ना कहीं अनोखा होता है किसी भी पिता के लिए, किसी भी ग्रैंडफादर के लिए, किसी भी ग्रैंड मदर के लिए, दादा दादी के लिए। यह तमाम तस्वीरें जो हैं वो अनूठी होती है, इसमें बहुत प्यार छिपा होता है और ये प्यारी तस्वीरें जो है बिहार से निकल करके आ रही है। आज के लिए जय हिंद।